इस समय त्योहारों का सीज़न है, हर कोई दीपक अपने घर में ज़रूर जलाता है। त्योहारों पर ऐसा ना हो कि वो दीपक नहीं जलाता है। तो यहाँ पर हमने ये रेडीमेड दिए जो बाज़ार से लाते हैं वो घर पर बिना किसी मोल के तैयार किए हैं। अगर थोड़ी सी तैयारी अगर हम पहले से कर लें तो ये सारे काम हमारे बहुत आसान हो जाते हैं। इनको हमने बहुत ही सस्ते में बिना मोल के अपने घर पर तैयार किया है। अगर ये हम पहले से जोत को तैयार कर लें और त्योहारों पर केवल जलाने का काम रहे तो हम त्यौहार अच्छे से सेलिब्रेट होते हैं। तो आपको Navratri और दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो, तो सबका दिन सुमंगलमय हो। और हम इन दीपक को बाज़ार से जब लाते हैं जो काफ़ी महंगे मिलते हैं, इनको घर पे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel busy mom learning centre में। फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर कॉटन की बाती बनानी है। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी में दूध ले लिया है। तो यहाँ पर हमें देखिए कॉटन को इस तरह एक एक साइड से दोनों कॉर्नर से इस तरह हमें इसे पतला कर लेना है। ये देखिए इस तरह। और हमको अब क्या करना है, दोनों जो हमने एंड इस तरह बोड़े थे हम इसको इस तरह देखिए क्रॉस में इस तरह हम इसको, मैं आपको बता रही क्रॉस करते हुए इसको इस तरह हमें ऐंठना है। ये देखिए इस तरह। ये बाती बाज़ार में काफ़ी महंगी मिलती हैं। अगर आप इस तरह अपने घर पर इस बाती को बनाते हैं तो ये बहुत ही सस्ती बनकर तैयार होती हैं। साथ ही साथ आपको अभी इतना अच्छा लगता है कि आपने त्योहारों की तैयारियां पहले से ही शुरू कर दी हैं। तो ये देखिए हमारी बाती बनकर रेडी हो गई है। मैं आपको एक और बताती हूँ। देखिए कॉटन को इस तरह खींचना है, इसके एंड को इस तरह हमें यहाँ पर फोल्ड कर देना है, राउंड करके देखिए इस तरह। तो यहाँ पर दोनों एंड को इस तरह पतला पतला करने के बाद इसको क्रॉस की तरह इस तरह हमें यहाँ पर क्रॉस की तरह इसको एक तरफ एक तरफ इस तरह बनाते जाना है। तो बाती बनाना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। तो ये बाती बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है और ये बाती गिरती भी नहीं है। ये देखिए इस तरह नीचे के सेंटर को इस तरह फैला लेंगे तो ये बाती आपकी बिल्कुल भी नहीं गिरेगी। तो यहाँ पर हम इसी तरह सारी बातियों को बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए तो मैंने सारी बाती बनाकर तैयार कर ली हैं। तो इस दीपक को बनाने के लिए पहले हमें थोड़ी तैयारी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर इस तरह बाती बनाने के बाद आप यहाँ पर इनको हल्का सा खींच लीजिए जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएंगी। तो मैंने यहाँ पर इनको बिना मोल्ड के बनाने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये छोटी छोटी सी कटोरियाँ ले ली हैं। इनमें हम बातियों को पहले से सेट करके रख देंगे, क्योंकि जब हम आगे की तैयारी करेंगे तो हमें इसमें पहले से ये तैयारी करके रखनी होगी। तो इसी तरह हम बत्तियों को इसमें सेट कर लेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर हम एक कटोरी इसमें देसी घी ऐड करेंगे। तो हो सके जितना कि आप इसमें प्योर देसी घी ही ऐड कीजिए। बाज़ार में जो दीपक मिलते हैं उसमें देसी घी प्योर तो होता ही नहीं है। तो जितना भी आप अपने घर को शुद्ध रखना चाहते हैं, अपने घर की निगेटिविटी दूर करना चाहते हैं, तो ये दीपक अपने घर पर ज़रूर से बनाइएगा और देसी घी हो सके तो शुद्ध बनाइएगा। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ये मोमबत्ती इसमें डाल दी है। मोमबत्ती डालना मैंने इसलिए बताया है आपको कि मोमबत्ती डालने से ये दीपक हमारे काफ़ी देर तक जलते भी हैं, साथ ही साथ ये बहुत जल्दी मेल्ट भी नहीं होते हैं। तो थोड़ी सी मोमबत्ती हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा कपूर भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कपूर डाला है।
कपूर हमारी पूजा में तो यूज़ होता ही है और कपूर को तो आपको पता ही है कि ये हमारे घर की निगेटिविटी को भी दूर करता है और हमारे घर को सुगंधित बनाता है। तो थोड़ा सा हमने इसमें कपूर भी ऐड कर दिया है। दो से तीन चीज़ों में ही ये दिए इतने बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। साथ ही साथ इतना बढ़िया हमारा वातावरण हो जाता है। हमारे घर में जो जोत जलती है वो शुद्ध होनी चाहिए। तो इसमें हम ये सब चीज़ें डाल रहे हैं। बिल्कुल बहुत ही बढ़िया शुद्ध देसी घी हमने इसमें ऐड किया है। इसमें हमने कपूर ऐड किया है। तो यहाँ पर देखिए हमें इसे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो कैंडल के धागों को निकाल देते हैं। ये देखिए, आप चाहें तो इन्हें बिना कैंडल के भी बना सकते हैं। अगर आप थोड़ी सी इसमें कैंडल डाल देंगे तो ये दीपक बहुत ही टाइट जमेंगे, साथ ही साथ ये जल्दी पिघलेंगे भी नहीं। तो यहाँ पर हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मेल्ट करना है, मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं कपूर भी इसमें गलने लगा है, कैंडल भी इसमें अच्छे से गल चुकी है। तो सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। ये देखिए, तो चलिए अब हम यहाँ पर गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और तुरंत इसको चलते हैं। हमने जहाँ पर तैयारी करके रखी थी, ये देखिए बिल्कुल सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हमने रुई को पहले से ही सेट करके इसलिए रखा था क्योंकि हम अगर घी पिघला के लाएंगे तो इसमें हम सारी चीज़ें मिक्स करके लाएंगे तो तुरंत हमें इसमें ट्रांसफ़र करना है क्योंकि ये तुरंत जमने लगेगी। तो ये देखिए हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपके पास मोल्ड है तो आप इसको मोल्ड में भी बना सकते हैं। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो इस तरह की आपके घर में छोटी-छोटी कटोरियाँ होती हैं, आप उसमें भी इनको डाल सकते हैं। तो मैंने सारी कटोरियों में थोड़ा-थोड़ा इस करके डाल दिया है। इस एक कटोरी घी में हमारे 25 से 30 दिए बनकर तैयार हो जाते हैं। तो ये थोड़ी-थोड़ी तैयारियां अगर हम अपने घर में शुरू से कर लेते हैं तो त्योहारों पर हमारा ज़्यादा काम बढ़ता नहीं है, क्योंकि त्योहारों पे तो वैसे भी बहुत काम हो जाते हैं। तो अगर ये दीपक आप पहले से बना के रेडी कर लेंगे तो त्योहारों पे दीपक बनाने की टेंशन ख़त्म हो जाती है और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। तो देखिए मेरे पास जो दीपक छोटे-छोटे थे, दिए जो हम जो जलाते हैं, उनमें भी मैंने इनको बना कर रख लिया है। तो आपके पास जो भी दीपक हो उनमें भी इनको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इनको हमें यहाँ पर एक से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देना है। तो आप देख सकते हैं एक दीपक में तो ये तुरंत डालते ही जमने लगा है। तो इनको इसी तरह से रख दीजिए और ये एक डेढ़ घंटे बाद अपने आप ही सेट हो जाते हैं। तो ये देखिए एक से डेढ़ घंटा हो गया, ये अच्छे से जम गए हैं। तो मैं आपको अब निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए तुरंत निकल आते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए सेट हो चुके हैं, कितने प्यारे हमारे दीपक बनकर रेडी हुआ है। तो इसी तरह मैं आपको और भी निकाल कर दिखाती हूँ। तो मैंने वहाँ पर जो भी मेरे घर में दीपक हम जो मंदिर में जो जलाते हैं उन सब में भी मैंने इनको डाल दिया था। तो आप देख सकते पंद्रह से बीस दिए ये बनकर रेडी हो जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इनको निकालने में। और एक से डेढ़ महीने तक ये बिल्कुल भी इसी तरह बने रहेंगे। आप इनको फ्रिज में रख दीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल कर तैयार हो जाते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी निकालने में भी कि आपको ऐसा लगे कि ये चिपक गए हैं, इसमें बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और आसानी से देखिए निकल आए हैं। आप देख रहे हैं वीडियो में, देखिए कितनी आसानी से मैंने ये निकाल लिए हैं।
तो ये देखिए कितने प्यारे हमारे दीपक बनकर रेडी हो गए हैं। मार्केट में इतने बढ़िया नहीं मिलेंगे जितने आपने अपने घर पर शुद्ध देसी घी कपूर से बनाए हैं। तो आप भी अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आने वाले त्योहारों पर वो भी इस तरह की तैयारियों को पहले से करके तैयार कर लें, क्योंकि ये प्रॉब्लम हमें बाद में नहीं आएगी। अगर हम इन्हें पाँच मिनट अपना अभी समय देकर बना लेंगे तो बाद में हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक एक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो आप इनको डिब्बे में किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लीजिए और साथ ही साथ आप इसको फ्रिज में रखेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं पिघलेंगे, क्योंकि थोड़ी गर्मी है। अगर आप इनको फ्रिज में रखते हैं और जब आप दीपावली पर आप इनको यूज़ करेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये देखिए इस तरह आप इनको स्टोर करके रख सकते हैं। इतने बढ़िया ये दिए बनकर हमारे रेडी हो गए हैं। ये देखिए इनको आप इस तरह अच्छे से टाइट कंटेनर में बनाकर रख लीजिए। कितने प्यारे ये दिए लग रहे हैं। तो मैं आपको अब एक जलाकर भी दिखाती हूँ। इससे आपके घर की निगेटिविटी भी दूर होगी, साथ ही साथ ही आपको उतनी खुशी होगी कि ये सारे दिए आपने अपने घर पर तैयार किए। तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। आप सबको त्योहारों की हार्दिक शुभकामनाएँ।